तो हमारी लाइफ के लिए ये बहुत जादा आवश्यक है कि हम अपने जीवन में एक बहुत बड़ा सपना रखें और उसके लिए बहुत चोटा सा शरीर की भूग को संतुष्ट करें अब बड़ा सपना रखना यानि इश्वर यानि ये इश्वर यह होगा बड़ा सपना ब हमारे मन की दृप्टि मन पीछ रस्षे में कहा है यहां मन क्या कहता है ये चाहिए वो चाहिए और अभंगे लाते मन की संतु스ष्टी हमारा अपना मन मुझे जो जैसे जितनी थि जो जैसा संसकार उतना ही अकल तो मैं अपने ही मन से अपने ही मन को कर सकता संतुष्टी हमारा अपना मन मुजे जयसी जितनी पुद्धि जो जैसा अकल तो मैं अपने ही मन से अपने ही मन को कर सकता नहीं क्यूकि मुझे जितनी पुद्धी यह वह वैसा ही प्रोसेसर है उतना है जानता है तो baru को परिवर्थित करने केल के वहां से टोचन करके ले जाती है, तो वो दूसरे की शक्ती से हम बढ़े, तो कई बार ऐसा होता है कि हमारे अपने सपने इच्छा है, हमारे अपने कर्म हमसे पूरे नहीं होते हैं, दुनिया के बहुत बड़े-बड़े धावक हैं, बहुत बड़े-बेडमिंटन प्ल तो ज्यादा जानने वहला जो एक्सपिरियंस है, वो यूजुली बुड़ाफे में भी आता है, तो एक हो गया वृद्ध यानि की जिसके पास एक्स्ट्रा है, वो वृद्ध 20 साल का भी हो सकता है, एसी साल का भी हो सकता है, वृद्ध का मतलब क्या हुआ, आप अगर किसी के पास अपने पेट की भूख पूरी नहीं हुई, परिवार की नहीं हुई, समाज की नहीं, वो कोई नहीं देगा आपको, तो आपको कौन देगा, जिसके पास एक्स्ट्रा है, आशिरवाद क्या हुआ, एक्स्ट्रा, जिसके पास फालतू वही तो देगा आप किसी से आशेरवाद ले गई तो जिसके पास एक्स्ट्रा करना बहुत जरूरी है कौन है जो एक्स्ट्रा दे सकता है जो बिना गिने दे आपको युश्वर दे सकता है पर मात्मा कैसे देगा एक्सट्रा एक मात्मा जी पेड़ के नीचे बैखे भजन सत्संग में लगे आप उसने दूद का बर्तन दिया और उस दूध वाली ने खटा veto-खटा जुद डाले ऑजँ दो चार पांज वार और बरतन भर के दे दिया बड़े मुस्कुरा लाखे तो दिन बार फिर देखाया या जिया थी कि वह थो अपना पूरा बरतन उढेल देती है इसके वरतन में बोले प्रेमी है मेरा इसे प्यार करती हो नापतनी कुछ मैं प्यार में नापतन होता है महराज ने अपनी प्री खता हूँ बोरे यार मेन साला नापता ही तोलता रहत हूँ मेरे सोचहरान है कितनी मात्रा चाहिए रख extinct कितनी मात्रा का है हम सौगा रोट चड़ाते हैं मंदीर में They are distinguished by not जिस ने 500 की बढ़ी चोटी बृत E इसी पलानिंग कर रहा है अब दूद देना है तो बुरा भरके देना प्रयम करना है सब्सक्राइब चाहिए बंधा बंगική जीक्षाņ सब्सक्राइब कर दोeen में का रहे तो इसकिल नाम के लिए बोलते हो लेते हो लेते थो खुद कभी देखा नहीं उनने इशारा किया सामने पगडंडी के उपर एक लेडी, पानी का घरा भड़ा, पानी का भड़ा हुआ घरा, से पर लेका जा रहा ही थी साईड में एक छोटा सा बच्चा और गाना गुन-गुना रहती, बोले देखो इसको, क्या कर रही है? बोले देखो बच्चा संभाल अच्छा तो गाना निए भूल जाएगी गाना चल रहा है अपने आप मस्ती में हैं प्रसंडय तो गागर का क्या है वह गागर देखोई छलक मीन रही गागर घवर कैसे ले जाएगी गुले तो आपी समझाओ मैं मेरे तो गहत्रीर रही बोले जिस प्रकार इसका ध्यान अपने बच्चे पर भी है जिस प्रकार इसका ध्यान पुरा गाना गाने में भी है ऐसा ही इसका ध्यान गागर पे भी है जिसकी तरफ लोगों को लगणा ध्यानी नहीं है क्योंकि गागर का ध्यान एक्षण के लिए भी इसके दिमाग से नह नहीं है बोलेगी कुछ नहीं लेकिन पता है इश्वर को ऐसे भजना है मैं ऐसे ही भजता हूं मैं क्या करम कर रहा हूं क्या कह रहा हूं इससे कोई लेना देना नहीं वो इश्वर निरंतर मेरे अंदर है यह साक्षी भाव है अगर यह साक्षी भाव आपके अंदर निरंतर आ गया तो आपका मुन्ना पकड़ा जाएगा यह कभी भी बीच रस्ते में गड़ नहीं करेगा याद रखें आपके और कोस्मोस आपके और ईश्वर के बीच मन एक धागा एक सेतु एक ब्रिज है अगर आप कहते मिला मन मर गया है तो कोई कमांड पूरी नहीं होगी आपका मरना नहीं चाहिए आपका मन जीवित होना चाहिए आपका मन मर गया है बाइक की प्रदूरे की और और इतनी हिड़न उर जाए आपको खुद नहीं पता आप में कितनी शक्ति है आप मान के चलें के आप बाहर से कहीं काम से आये करें साथ दिन की यात्रा थी और आपका बदन टूटा हुआ है आप के तो मैंने जा खेर के घर में पलंग पे बैसा सो जाना है मेरी टांगे कहाँ नहीं है मन में आरा विचार खाना खाना मिला ठीक नहीं मिला मैं जाओं सो चौवीज घंटे बाद मेरी लाश उठे उठे ना अब भाड़ी दखेल के सीड़ी अचड़ के ऊपर जाते और दर्वाजा खोल बंद हुआ नहीं आप बेस्टर पर गिर जाते हैं अचाना कोन आता है आपका कि आपके बच्चे का आप में जान नहीं है खाना खाने की ताकत नहीं है आप बिस्तर से हिन नहीं सकते आप में पता नहीं से ताकत आजाएगी ये ताकत कहां से आगी आप में ताकत के असीमित भंडार है आपको पता ही नहीं है जो लोग ये कारे करते हैं असीमित अनंत शक्तिया निकालते हैं ज इतना जबर्दस जूज मारे, पुरा भ्रह्मान सामने लाके देदेगा आपके, आपके पास इतनी लड़ने की ताकत है कि आप सोच नहीं सकते हो, इसलिए छोटा मत सोचो, छोटे से मत लड़ो, लोग छोटे से लड़ते हैं, आपके घर में कोई कामवाला है, कोई और मित्र खड़ा है, कोई याड दोस्त है, आप उससे लड़ मरते हो, आप इस ऐसे देखके चलें, आप एक गधे से लड़े, आप गधे से लड़े, खूब लड़ा है, खूब जोड़ लगा है, खूब गुथम गुथा, फिर आप जीत रहे, दुनिया क्या आप क्या है, हलो मैं ज गए गुजड़े, छोटी से बात, छोटी से वेक्ती से लड़ने से है, जीतो चाहे हारो नुकसान है, अब आपने का भाई, तू सौरी, तेरे से मैं एक शमा मांगी, तेरे से लड़ूगा नहीं, अपनी उर्जा खराब नहीं करूँगा, मैं शेर से लड़ूगा आकर बहुत कमाल है, अमुल बटर खाके गया था यह, और जे तो गलती से आप जीत गए, तो दुनिया कहेगी, उठा लो, सिंहासन पे बिठा लो, शेर से जीत किया है, आपको अंदर की शक्ती इतनी जादा खोद मारनी है मुन्ना की, कि आपका मुन्ना आपके अंदर की उर्ज बनने के बाद जा 6% बनता है, 4% अगनी, बहतर परसंट शरीर, 12% भूमी, जलकत तको होगे बहतर परसंट, और 6% जो प्लस अनन्त है, वो एंडलेस स्पेस है, स्पेस एलिमेंट है, ब्रह्मान से इतनी शक्ती आप में आ सकती है, कि आप इतना नोट कमा सकते हो, इतना बड इस घंटे सिमरन रखो, साक्षी भाग, इश्वर देख रहा है, पास्ट को बूल जाओ, वाल मैं जाए, गधों से मत लड़ो, सबसे ख्षमा मांग लो उल्टा, बोलो तेरी वज़ा से मेरे अंदर अहंकार आड़ा, लडने के इच्छाती है, तुझ से पहले ख्षमा चाह पुरुशार्थ करना पड़ेगा और पुरुशार्थ में हमें करना है, नहीं करना है, प्रशन ठीक आनी पाया, इन से मैं बता तो प्रशन के है, प्रशन है, क्या भाईया किसी काम को करने के लिए, मेहनत करना है, प्रशन है, प्रशन है, क्या भाईया किसी काम को करने के ल जहीं कभी हमने कहा है महनत बिलकुल मत करो कभी कहा है महनत चोर मत वनो तो जहनों ऑड़ी बाते हो गई करना क्या है फिर इसको समझ लेंगे बाथ इंपोर्टेंट चीज आई इस अदर कैसे लग पूट शाय तिपले पी ले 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 कुछ रहा है मुल्णा ले गया, मुल्णा मेर भाई है, अरे मुझसे गिरता रहता है, मुल्णा में ज़्यादा एक्साइटमेंन में बीटा वेब से गवामा पे चला गा, मेरे पाँ एक्सिंदेशन है, हो ता गया महनत करो कि ना करो, जैसे एक्वाइपल की बाएपता है फे गिरा, क्या आपके जीवन से कुछ गिराख कोगे हैं आपको फो कुछ नहीं नो रिक्षण यदि आप दुनिया में किसी भी कारे किसी भी इवेंट किसी भी घटना-दुगटना से डिटाइच हो जाते हैं तो वह आपकी उड़्जा आपसे जुड़ी ही नहीं उस चीज के लॉस होने से हमारा लॉस होता है हम जुड़े नहीं तो कोई लॉस ही नहीं इसलिए गया चल तेरा जाने का था वे स्टेज एक हिस्सा जाना भी होता है इसकी धुलाई ही हो गई मेहनत करनी है कि नहीं करनी मेहनत येस या मेहनत नो आप जो भी कारे कर रहे हैं उस कारे को करने में आप शरीर से काम करते हैं उसके पास शरीर तब काम करता है जब मन बोलता है और मन बोलता है कि शरीर तु काम कर इसलिए है कि उस इश्वर तक चिठी पहुंचे और वो काम अब मन ठका हुआ है यदि उर्जा संग्रहित नहीं है तो शरीर से कितना मरजी काम करने के लिए तो खतम और मन पागल ही हो गया रिजल्ट के लिए तो भी काम खतम तो आपने शरीर से महनत करी महनत करी शरीर से महनत करी ओके मन की शक्ती को चुप चाप रखा चुप यानि मन लगातार लगातार 60 की स्पीड पे चलता रहा आप गाड़ी को 60 की स्पीड पे चलाते हैं फैंटास्टिक चलती है बहुत अच्छी माइलेज देती है कोई कसर कमी नहीं छोड़ती आपके जीवन के अंदर आप जो कारे शरीर से कर रहे हैं वो मेहनत है मेहनत जरूर करो मेहनत चोर नहीं बनो और मेहनत कौन सी मत करो मन की फाल तू मेहनत कर रहे हैं मन से सोच रहें, मन से धागे विन लिए, ये करेंगे, वो करेंगे, अभी एक मकान लिया, उसका ब्याना किया, फिर सोचा, दूसरा भी ले लेंगे, यार इसको पूरा तो करो पहले, मन आगे भागना शुरू होगे, सारी उर्जक्षय हो जाएगी, अभी डील हुई ही, अभ मतलब महनत चोर नहीं बनना, दोनों महनत अलग अलगे, अर्जुन तुकान कर, शहीर से दोड़ता रहे, भाजता रहे, मन को बीच में मतलगा, अर्जुन ने मन लगाया, मान लो, कि भगवन कब जीतेंगे, no question, no answer, अर्जुन ने कहा, ठे प्रभू, करन बैठा है, बोले च आप यहां डर्का शेत्र लेकर बैठे हो और इसके पाच शड़ विकार है, अगर आपके अंदर किसी से नफरत है, किसी से क्लेश है, किसी से क्रोध है, किसी से इर्शा है, काम, क्रोध, लोग, मौ, इर्शा, अहंकार, तो आपकी पुकारी शुर्टक नहीं जाएगे, आप डर के सामराज्य से आगे निकलो हम धरे रहते हैं बच्चा घर कब आएगा हम डरे रहते हैं विजनिस में क्या होगा हम डरे रहते हैं आगे ही भगवाल जो पागल होते हैं पागल उन्हें पागल कहते हैं जो पागल होते हैं वो निर्भीक होते हैं वो डरते नहीं आम दुन तिरे को फॉलो करेंगे लगे रहो कर्म से पीछे नहीं हटो फालतु के सपने जैसे मुन्ना में देखे साक्षी भाव देखो मैंने अभी मस्ती की न मुन्ना से मेरे शरीर के बोडी के ब्रेंस उसमें ग्लास गिरा दिया अब प्रकृति में जो होना है वो तो होना है अब मुझे क्या करना है यह major point है हमारे जीवन में कुछ हो रहा है फिर कुछ और और फिर कुछ और नहीं होना चाहिए हम यह र सर यह यह होना जो भी जो होन बहुत बली है प्रशन था यह कहना चाहते हैं यह कहना चाहते हैं कि जो होना है वो तो होना ही है हमें क्या करना है हमें यही जानना है रियक्षन्याजय की गिन्न फे अगर bugs भाला होता तो वह होने के बाद मैंने इसको पेल दिया हो गया यह मेरी बॉड़ी और माइंड दोनों को कॉडिनेशन टूटा तो स्लिप होए क्यों होना है यह क्योंकि इसमें मेरा पूर्ण ध्यान है यह गागर है मेरी यह चल रहा है गागर माथे पर रख्यों यह सिर्प वो गिरती नहीं है यह मैंने बच्चे से खिलवान कर गि क्या चोटी चोटी चीज नफरत कर रहे हो किसी व्यक्ति से गुस्सा कर रहे हो अपनी भभू पर नौकर पे कलेश मचा के रख्यों साला गुस्सा करना तो पुतिन पर करो कलेश करना युक्रेन से करो कुछ बड़ा करो यार मुन्ना को इतनी उर्जा दो अंदर की कि इतना बड़ा चैलेंज आया है कि मेरा बच्चा बाहर गिरा पड़ा है आपकी बड़ी में जान नहीं है कहां से ताकत आएगी आप सारी रात लगा दोगे होस्पिटल में और एक माँ पे खड़े टाइम काट पोगे जो लोग ऐसे शक्ति मान हैं कि लगे हुए लगे हुए लग है कि यदि इनके दो क्वेश्चन आए कठा होगा पूछा कुछ था पूछ लिया कि यदि मुन्ना बीच अस्ते में दौर है या दरवाजा है या ब्रिज है इस शुर तक जाने का तो अगर व्यक्ति प्रेम में है तो यह भी तो उसका मोह ही है प्रेम वह होता है जिसमें सि प्रेम है तो मैं इसका बहला चाहता हूं मेरे मन में इसके लिए प्रेम है भावना है साथ है फतम फिर यह क्या करे कैसे खुश रहे इसकी मर्जी अगर आपको अब जैसे बिटा तेरी ने ने गल्फ्रेंड बनी है एक्जाम्पल करके बता रो लोगों बनी बताएंगे हम अब दे ने ने गल्फ्रेंड बनी है अब तो उसके पीछे पड़ा उसका खुण पी रहा है कहा गई थी कहा नहीं गई थी चरह वाट्सअप कॉल करके दिखा मुझे ओन कर तुख है वीडियो कॉल दिखा तो जूट बोली सच बोल रही है तो वह मोह है इसका मतलब तुझ कभ ses प्रेंड बड़ा थी कि इस दॉप नहीं है उन्से प्रम करते हैं तो कभी लिए आतो प्रम और कि लड़कीए उसने बोला मैं बड़ा प्रेम रखती है, कहती है कि मैंने Instagram स्टार्ट किया, तो husband भी Instagram करते हैं, तो मैंने Instagram स्टार्ट किया, तो अब मैं उस पर अपनी वीडियो भेजती हूं, अच्छे ऐची ड्रेस पहन से फोटो कहींचती हूं, तो मुझे तो बड़ा शक होता है हस्बेंट पे वो भी करते हैं क्योंकि इतने लोगों ने कमेंट कर दी अब तो मुझे पता चल रहा है इस पर बहुत ड्रामा होता है बड़े पीछे पड़ जाते हैं तो मेरे हस्बेंट को भी करती होगी लड़कियां मैंनका लाया तो वो इसे लिए तो गया वह और को किस पर टाइम है शांती से बैटो इस्टाग्राम के सालग लगे हूं अपने ड्रामे करने में उसको चाहिए एटेंशन चाहिए तो फिर मैं क्या कहूं कि मेरे तो बड़ी समस्य है मैंने तो हस्बेंट को बोल दिया कितने कमेंट आये कितने सा मैंने क्योंकि यह कमाल है तुने विश्वास जीता हुआ उसको तेरे पर इतना विश्वास है कि यह भटगेगी ही नहीं इसलिए कुछ हुस्तिरियों में जो प्रेम है न वो प्रेम उस लेडी ने हस्बेंट को सच में प्रेम किया है पर मोह भी है इसलिए डरती है लेकिन जो प्रेम है उसको यह उस्पर आना विश्वास के वानी होती बच्यकों रोकती रहती है इधर दर आप में बड़ी ठूट हो प्रेम में फूझता है वेक्ति रोक पोड़की नहीं करता मुंक farklı इश्वर के पास समय देखनेगा नहीं है अगर आप ईश्वर जैसे हो, समराण जैसे हो, तो आप घर में कलेश नहीं मचाओगे, कहां क्या पड़ा, कहां क्या रखा है, अगर आप में छोटी-छोटी चीजों का कलेश है, या धूल क्यों है, या मिट्टी क्यों है, या खलाना क्यों है, या धिमकाना क्यों है, पंखा इससे बाहर नहीं निकलना है वहीं मुन्ना से लड़ाई शुरू हो जाएगी और मुन्ना जीत जाएगा यार कितनी नफरत है मेरे मन में इससे क्या है यार मेरा मुन्ना पहता ओ इससे कलेश मचवा दिया, यार कुछ बड़ा सोचते, कुछ कमाल करते, क्या यार छोटी-छोटी ललू बातों पर लगें, एक शादी होती है बालक की नई नवेली बहु आती है घर में, अब सास एक सुबर माईला है, पचास साल की उम्र है, नई नवेली बहु आई है बीस- कहां से सिखाएगी, आप वो लड़की जो है, वो दूसरे घर से आई, दूसरे संस्क्राइब से आई, दूसरे सिस्टम से आई, टाइम दों से, सीखेगी, आपके मन में शडविकारोन हो गया, आपको उससे नखरत पी हो गया, आपने उसको कमेंट भी कर दिया, लाइक, आपको सर्वेंट बुरा इसलिए मिला है, क्योंकि आप डिजर भी ये करते हो, सर्वेंट बुरा क्यों मिला है, ऐसा क्यों होगा, आपको समय देना है, परमात्मा ने आपको क्या दिया समय, समय ही तो यह है, आपको भी क्या देना है, समय तो देना है, परमात्मा टेस्ट क चार भाई एक बेहन बेटा बेटी उसके वह इकठा हो गहें बोले चलो जी पिताजी की लास ले चले एक बंदा आ गया दस बंदे लेके कहता है सवाल ही नियू उटता लाश कहीं नी जाएगी बोला नहीं हम लाश ले जाने दो जगड़ा होगा बोले जगड़ा करेंगे अपन जमके करेंगे थड़ियां तोड़ेंगे दो लाश और उठेंगे लेका यार हद हो गई बेटी भही हाथ पाँ जोड़के खड़ी हो गई बोली यह लो मेरे गहने यह मेरा सोना चांदी जो मुझे यह नहीं पता था कि दू किसे वारिस कौन है आज मुझे वारिस पता चल गया गहने रख लाश का काम होने दे पंगरा लाक मैं जाके दिना तुझे इश्वर चेक करता है डिसरब भी करते हो कि नहीं इतना बड़ा समराट जे चला रहा है वो बेबकुफ थोड़ी ह कि बातों में आगया और दे दिया यार समराट है वो और रहते हम उससे हमारे मुकाबले की बात नहीं हो सकती आपको मन के तल के उपर ये जान लेना है कि शरीर की एक भी कुंठा बची ना हो शरीर को भरपूर बढ़िया नीद दो अच्छा खाना खिलाओ पाचन पे पूर एकस्तिदी नहीं रही तो इसलिए अब हम नहारीद्वार चले गए हम काशी चले गए वो सब बखवा से भगोड़े अंदर आग लगी रहती है जो शब्द गलत बना हुआ है ठरकी बुड़े वो वही विद्देन है क्योंकि शरीर को त्रिप्त नहीं किया ऐसे ऐसे लोग अपके मन में पाइटल नहीं होगा रहां को खालेंगे रहती मचा रख्या रना पर शुब आजब रोखेए जितने बच्चे छोटी उमर के जितने अकेले लोग जो अकेले हो चुके हैं जिन्दिगी में रोते रहते हैं नीद नी आती नीद नी आती उनको मैं एक एक्सराइस बताता हूं एक तकिया ले और उसे गले लगा के सुझाए बॉड़ी के ब्रेन को कंफ्यूज करें आपके स उसको क्या करें उसको भी एक तकिया दे और खुद भी एक तकिया ले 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 तकिया ले या प्लेन वाला गोल वाला बैटर रहेगा सानी साब उसमें फील आएगी अच्छी मैं ठर्की बुड़ा शब्द करें ठर्की बुड़ा बताया आपने ठर्की बुड़ा शब्द क्या बनर कह रहा हूं एक त्रिप्त है वो चाहे उमर का कुछ भी है एक अत्रिप्त है ये ठर्की बुड़ा शब्द क्यों बदला मैं क्योंकि शरीर में सेक्स योग के स्थित रही नहीं शक्तीरही नहींज़ नहीं बहुत बारी प्रश्ण है नई श्रंखला फूल दिया आपे इस श्री में 2 स्वसाइ Auswार मन में और है ईच्छा कुछ लोग ऐसे है जो helped हैं मेरे पास 20-20 साल 30 साल के बच्चे आते हैं जिनकी सेक्स की शक्ति ही खतम हो चुकी है वो छोटी उमर में ठरकी हो चुके हैं अब उनको बुढ़ा शब्द इस्तमाल नहीं हो सकता है ठरकी बुढ़ा क्या है व्रिद्द संपन्न है संतुष्ट है त्रिप्त है आनंदित है भोग चुका है छोटा तो भोग ही नहीं रहा वो कातिल बनेगा वो आतंकवादी बनेगा जो हमारा शरीर है इस शरीर का एक वीरे होता है पुर्ष शरीर में वीरे स्थ्री शरीर में रज जो वीरे है इसका एक थूल शरीर है रज कन का भी एक स्थूल शरीर है एग होता है स्ट्री में वह एग का एक शरीर है जो स्पर्म है उसका एक शरीर है यह शरीर स्थूल इसके शरीर से मिलता है सेक्स होता है लोगों में संतान नहीं होती है बच्चा होता ही नहीं भई रिपोर्ट ठीक है डॉक्टर करा सब कुछ ठीक है healthy sperm है ओक है साइकल बढ़िए बेबी क्यों नहीं हो रहा है अगर गलती से बेबी हो गया तो बेबी पता लगा आटिस्टिक है बच्चा अपंग है है हैं डिमाग से पूरा नहीं है रिटार्डिड है या fusion हुआ है शरीर ठीक मिले है शरीर ठीक मिला है अंदर ऊर्जा शरीर ठीक मिला है इस थूल शेरी को चला कॉन रहा है? उर्जा शेरीर. इस शेरी को कौन चला रहा है? इस श्री के रजकरा का उर्जा शेरीर. अगर ये उर्जा मिल गई, तो ये शेरीर पनपेगा और बेबी होगा. अगर ये इस उर्जा नहीं मिली, तो सब कुछ चीटे दस्यों सालों के कर पाए जब शरीर पूर्ण तृट हो गया और शरीर तृट करने के लिए क्या चाहिए जब जो चाहिए दे डालो नहीं तो कलेश हंगर डिजायर बहस तू ये बन तू वो बन मन मांग रहा है छुड़ी छुटी चीज तु पढ़ता नहीं तू पढ़तीं नहीं तूने इतन मांगो इतना त्रिप्त हो जाए बच्चा दारू पीपिगे खुद बोले यार बहुत पीया भोगया यार छोड़े तो खुद छोड़े यार पूर्ण होके इंसान छोड़ी देता है नो नो करते रहोगे मुन्ना दारू पिलाता रहेगा शरीर को नहीं चाहिए वो बिमार कर आपकी उर्जा शरीर सेट है आपका जीवन बढ़िया जाएगा आपके शरीर में ये उर्जा और ये उर्जा जब शरीर के निचले तल पे स्वाधिष्ठाना और मूलाधार ये मेरे परसनल तल है ये दो तल मेरे स्वाधिष्ठाना और मूलाधार ये ग्रेविटी है इन मुन्ना के दोनौं के बिना शरीर कुछ नहीं, शरीर कुछ नहीं इन दोनौ Kemà आपके ये दो तल हैं स्वा दिश्ट ठाना जो स्थेक्स चप्र हो मूलाधार जो आकीले हे Карभु कैंडी, कॉक्ष्ट और नारायन आपके स्वादिष्ठान में रहते हैं इस्तिरी के पास शक्ती हैं अपने स्वादिष्ठान में एक नई संतान एक न्य जीव को जनम देने की आनल यहां ममी मेड आ पापेदऊ है, हमें मा ने बनाया आ मा की ऊरजा की शक्ती से हमें जीवन में धागा मिला है शरीर का इसलिए मा की उत्तमता बहुत जरूरी है मा स्बस्थ होनी, प्रसंद होनी बहुत जरूरी है, first class बच्चे पैदा होते हैं, यदि वो मा समर्पित है, प्रेम में है, अपने पुरुष से, तो best sperm चूज करता है, scientist पैदा होते हैं, doctor's पैजा पैदा होते हैं, ज्यानी पैदा होते हैं, इसलिए दोनों के बीच मानसी कूर्जा मुन्ना का मिलना जरूरी है आप sex करेंगे, दो लोग मिल लिये, हो गया, फिर लंबानी चलेगा सम्मंद, मन मिल गया, पूरे जनम चलोगे, सोचो मुन्ना कितना जरूरी है, और शतानी करेगा, ये भी जरूरी है, और हम उसे identify करें, ये सबसे जरूरी है, तब वो हमारे को खजाने खुल के देगा, अ ही उर्जा है, सारी घुम रही है, ये कुंडलीनी है, आज हम कुंडलीनी की बात नहीं कर सकते, बहुत लंबी चली जाएगी बात, ये कुंडलीनी है, ये ही उर्जा को जब उर्धुवामी उपर ले जाते हम, तो हमारे पास ज्यान आता है, बैठे बिठाए काम होते हैं, और आशिरवाद देने की शक्ति मिलती है. यह आशिरवाद देने की शक्ति यानि की यार टोचन करके दूसरा ट्रक हमारी गाड़ी को ले जाएगा, हमें कोई ऐसा मिल जाएगा, कि अपने आप ही काम चल जाएगा, और उसकी गृपा से, उसके आशिरवाद से, उस गुरू शक्ति से उस क्रिष्ण शक्ति से आपका हर महाभारत आप जीते हुए इस सूर्जा को उपर ले जा रहा है हर समय काम के अंदर में रहती हर समय लोब में रहती है समय जलते सभते लिस्ट बनाओ एक कागस कलम लेंकर आप लिखो उस पे लिखो नव्रत किस परोध किस के ऊपर वासना कहाँ कहाँ नाच रही है लोग किस चीज़ का है ये लिस्ट बनाओ यहों की उसका नाम लिखो और सोचो यह क्यों है यह मेरी उस चेंज करने के लिए सबसे सब बढ़िया क्या है इगो पुल बुलारी है आपके अंदर अहंकार इन सब का बाप जो है वो हमारी ऐस्तासी तेरा है छेनु तू मुझे नहीं छोड़ेगा यह चेनु ने आगला रखी अब इस छेनु को कैसे जीते यार जो सड़ता रहता है अक मंगे लगते हैं हैं अब वह उसका चेनु है एक ज्छेनु झबतक है नहीं होगा आप एक सर्य मुक्तिन होगे वच्छाण को में तुझ सेुझे माफ किया यह मैंने खुद को माल खेल लिया तो ह्योसे आपने नुट लिए उसे अगर आपने यह कर लिया और यह क्भर अचको करते हो नहीं हो घुत नहीं किया खाल कि वांग ऐस이에 तो अपने जीट लिए आज एथामिकर चैनल ना है हमारी लड़ाई है कि हमारे जीवं में हम यह इस्वर तक पहुंच को पा रहे हम यह इस्वर है iOS और यह मंद का से्विद्ध है यह बोडी यह इस्वर नेघार बीडिशी जरे चल रहा है इसके दीच यह मुन्ना यहां से बोडी से चाहा हुआ मुन्ना को बाइपास करके मुन्ना का साथ लेकर जो हमने मांग लिया इशुर देगा समराट है बड़ी चीज मांगो आशिरवात के साथ मांगो बाल में वेजो शटविकारों को बाल कहा है बाल में कहा जाते हैं नाभी नाभी क्या है पहले हम कि आपकी कुंडरी नहीं अभी बहुत से लोगों की कुंडरी उपर इलीज हो चुकी है जितने लोग यह कहते हैं कि अब हमारे अंदर क्लेश नहीं है खाना देखकर पागल नहीं होते दूसरे का धन देखकर पागल नहीं होते वह उनकी सेक्स की शक्ति अपने आखशीन हो चुकी है क्योंकि उर्जा यहां से गोड की उपर जा चुकी है हाँ तो मिलता तो सब तभी जिब जो मिले ना मिले सांस चली तब रही जब परवाई नहीं करते आप पेट के बार में परवा करो उसी दिन कब जो जाएगी आप खूब खाओ मैं माफी चाहूंगा गलक शब्दा आप कुत्तों की तरह खाओ आप देता है पेट साहब है आप खाओ ब्लकु बैलेंस ज़र बोलो पेट खराब नहीं हो चार दिन बोलो पेट कब जो जाएगी लूज मोशन हो जाएगे जिसकी परवाई नहीं करोगो वोई तो सही चलता है अगर आज हमें पैसा चाहिए और पैसा मिलेगा तब जरूरत नहीं है आपको उस दिन जरूरत नहीं है मन में क्या भाव है मुन्ना क्या कह रहा है कोई जरूरत ही नहीं यह भाव भी लाओ यह भाव भी लाओ भी मिलेगा जैको मैं बता देता हूं यह जो बात है दोनों करेक्ट होंगी आपकी नाभी है आपकी नाभी ने सब कुछ मंगे मंगा के देना है क्योंकि यह दोनों चक्र के ऊपर है इश्वर तक पहुंचने का रास्ता जब शडविकार से निकल गए अगर आपने शरीर में वेक्यूम क्रेट किया यह बाबारामदेव कराते हैं बहुत ब्रह्मचर्य में बढ़ी भेंकर एक्साइज है पर यह ज्यादा करोगे तो आपकी शारीरिक सेक्स की क्षमता और भोजन की इच्छा मर जाएगी यह वाली एक्साइज है सिंपल और खुब कर भी जाता है आपने वेक्यूम क्रेट किया यह उपर चड़ेगी फिर आपके रहें फिर उपर चड़ेगी फिर ऊपर केसा बापकी बात हजम ने हुई बात कान से जाते हैं खोपडिन उन्हें यह पेट में क्यू रहती है आपने दीरे-दीरे यह एक्साइज होगा बाते सारी का मतलब है कुंडली में स्थित साड़े तीन कुंडल पे बैठी हुए नाग गोल भूमा बैठा है यही हमारा रहु है केतु है यही हमारा इदा और पिंगला यह इस बहुत सारा लपड़ा है यह उपर के आता है और जहां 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 जाता है वहां आगे रोग खतम हो क्योंकि उर्जा चाहिए शरीर के हरिस्ते में हम सिर्फ खोपड़ी में काम क्रोध लोग मों इरिशा अंकार में लगाए बैठे है कोई काम नहीं है इसके एलाग कंपेरिजन बंद कर दो जलना कुणना बंद कर दो सास ने डाट दिया बोलो यार कितनी दिनों बाद डाटा आँ सोचर रोसडाटी एक बोलो कोई बात नहीं इसका दिमाग ख़राब में अपना क्यों करूं आप की उर्जा उपर क्लाइंब करती हैं ये उपर जहां जा क्रेम करेंगे ठीक होगा आपको sex entries नहीं करेगा आपको धन Cash करेगा आप पागल नहीं होंगे आप बहें कंट्रोल होंगे सारे योगी इतने कंट्रोल क्यों होते हैं वो शरीर के विज्ञान को जानने वाली बाग है आप जहां वेक्यूम क्रियेट कर दोगे उर्जवा पहुंचाएगी हम भरे बैठे हैं पहले ही भरे हुए एक ही रोना बीस साल चला रखा है पागल होनी है उसके सुबह से रात तक सोचके पागल है और हरान पता कब होते हैं अचानक दील हो गई है अचानक दील हो गई है वेक्यूम था सोचा भी नहीं था उस बारे में वेक्यूम था कहीं इच्छा रही दूए आप परमात्मा ने भर दिया यह उर्जा का भंदार है शरीर अनंत से रहें दुदमाग से बाते कैसे निकालें तो तो यह क्लास करनेथी वैसे हम ने पहुंच जाएंगे ऑ ल Lang कि छिठी लिए लिखते ही हम यह क्लास दोस्त की अठ्क हो जादेने कैसे बतले हैं इंगिवेंट तो शूग दी याद इते चोटी बड़ा वैठे कुंदे ने अधिक ताम मोडरन बंक के आयो आओ रेगलर हो तो इसे रेगलर याद करने ने मशूग ने रेगलर कड़ा है ना जितने उते पाक है वह चले कुमरी है मशूग नो चवी कंटे मशूग नो एथे पाक है ना टैंशन लागे रखे लिदी आपके पास बहन एक एक वर लिखाओ बहन बुआ साली ताही के साथ कोई रिष्टे का खटास फटास कलेश है तो आपके गली में घरा भी आईगी अगर आपको मा के साथ या पिता के साथ इंगलाराब प्राइब आपके सिर में त्रौलम है आपके बहरो लिए लिए दिमाग खाली लो हका ही आजवडäre जे चेक्ट। मत्र से परिसान हो भाई से परिशान हो दोस्तों से यह आप अपने प्रेमियों से परिशान हो मुझे प्राइब से क्लेस्टरोल भातें दिल में उंहीं हाय तिक नती थिस्ऐसा अब अगर आप बुली तरह यह स्वादिश्ठार है आपका जहाद आपके अपने परस्टनल चक्रे अगर आप टोडली डिसपॉइंटीड हो लोगों से रिष्टों से यारे क्यों हो गया यारे क्यों हो गया ऐसा नहीं होना चेता भाई तो आपको युरिनेरी डिसॉडर्स होंग और यह आपका है जीवन में चिंताब है भष्य की आगे क्या होगा कल क्या होगा यह आपका चक्र अगर खराब हुआ तो आपको पेट संबंदित लोर अब्डामन की हडियों की पैरों की दात की यह दिक्कते होंगी अब जिस जिस रिष्टे में जहां-जहां जो जो तंग ने कर रहें आपको वहाँ माँ प्रॉबलम आएगी उसको यहां बुद्ध कश्थापना है अगर यह दिक्क्ता आ रहीए यहां के मंगल की अपने आपसे दिक्कात आ रहे रिष्टों को लेकर के प्रवल्लम फसी यहां तक रिष्टे होते हैं तो आपके पैसा भी नहीं आ जिस जिस रिष्टे से प्रब्लम है वहां वहां के अलर्जी इस्टार्ट होंगी और वहां वहां के रिष्टों में जो जो स्टार का लिंक है वो चीज जीवन से कम हो जाएगी किसी को फेम नहीं लेगा किसी को रिष्टा नहीं यह बहुत लंबी हो जाएगी एक चीज इसमें एड़ करूं अगर जैसे यह फिजिकल एक्सराइजिस से उन्हें जगास को स्ट्रेंदन करते हैं और माइंड से अपने आपको लेकिन चेंज नहीं करते हैं पर फिजिकली बार बार आती रहेगी बाडी स्थूल का या स्ट्रोंग कर ली वो ठीक हुई ही लुई अंदर से फिर बिवारी आ गई फिर भार ठीक ही फिर आ गई अंदर से शट्विकार छोड़ने पडेंगे मन का धागा ब्रिज ठीक करना पड़ेगा छोटी-छोटी भीख मांगना ब अब जो आत्मा है उसका लिंक तो परमात्मा से है और आनंद देने वाला ध्वारा थो भी देगा मुणा जब आपमात्मी तौर पे इसरो से जुठे से जुढ़े हैं। वहां दो देगा उसका आनंद देगा की नहींदे काकegen चरिडे फोसकता है पैसा आजाए आपके पास, नहीं सकता है ऐसे दोस्त का पैसा आजाए जू बाद में आपको धोखा दे हरा predicting क तो इश्वर तो चाहिए क्योंकि वही चार प्रतिश्यत एनर्जी है जो भवक रही है ना भी केंद्र पर नहीं इश्वर तो रहे गाई मांगने वाली चीज है इश्वर तो है घुम मागो ना साक्षी भाव से मांगो मुन्ना बत्तमीजी करके दिखाए चोर का पैसा भी बढ़ा देगा आपको शडविकार से निकलना है अपने बच्चे अपने भाई एपने बिजनिस कुड़ो मत शड़ो मत लड़ो मत शडविकार नहीं ठीक है खराब भा हुआ है ठीक है उसके नसीब कि दफागर में क्या लेना मेरे पास कोई आया किसी बैसी ने मेरे साथ क् क्या देना कोई प्रॉब्लम नहीं आओ लड़ो मेरे से तुम भी मत आना मकसद कहने का एक की वज़ा से दूसरी को सजा नहीं दी जा सकती कोई विक्ति आपके साथ बुरा है क्या पता क्या पता प्रारद्य आपको लग रहा है पुरा है ऐसा कुछ नहीं है इश्वर से कॉ क्लास नहीं कर रहे है आज हमने यह बात किये के बॉडी के हंगर को सेटिसफाय करना है हमारा मूल जो तत्व है आज का वो यह है कि आपका काम शरीर को त्रप्त रखने का है आगे का काम मुन्ना अपने आप कर लेगा मन की प्यास मन की भूख मन का पागलपन भी एक दिन प जब जह जितने आ गारा आज है रिक्वार्मेंट बड़ि बिनाओ आप देखेंगे रिक्वार्मेंट हमिशा पुरी होती है आपकी रिक्वार्मेंट है दस अजार रुप्य महिना जिसमें आपका अखबार का बिल Ama You told you दि पुंचपे का बिलखें फूरा हो जाता तो वह रुपय आएगा वह पैसरी आजाएगे और आप बाद में कहों गे क्या वही को ना लिखा है यह जीवन- mineshaftर पर यह पिद्यान बड़े विखारी बनो संकल्व शक्ति में शक्ति बढ़ाओ और जीवन उड़्जा अनन्त है हमारे इसका ग्ञान लेके चलो ग्ञान बहुत जादा जरूरी है समयाने पे होता है एक बार एक विक्ति का यार खतम करो लास्ट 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 एक बार एक दिक्ति गुजर ग वो बैच यह सोने का मेरा गहना है ये अपने चाचा के पास चला जा और उनके पास देआ बेच के कुछ पैसे आ जाई तो रोटी चले और मेरी बीमारी का इलाज हो भेच्चा चाचा के पास गई चाचा जहुरी था उसको बोला चाचा ये हार है ये बेच दो उसने हार को देखा परखा बोला बेटा इसमें कुछ नवीने लगे हैं इसके अच्छा मोलनी मिलेगा अभी अभी मत वेच रुख जा बोले चाचा पैसे बोले पैसे मैं देता हूं कल से तु मेरे पास काम पर आ काम करेगा मेरे पा वो गया, अब सीख चुपा था, घर पहुंचते ही वो दिखाता क्या खाक चाचा को खुदी देखने बैठ गया, कि उसके हीरे मुती नकली है, इसलिए क्या है सोने में कितना दम है देखा तो पूरा नकली है, बोले यार कमाल हो गया, चाचा के पास गया तो अब चाचा यह क ज्यान समय से यह आता है, ज्यान आने का इंतजार करो, सीखो, जल्दी नहीं है, दूसरे के लिए जल्दी सोचना बुरा है, अच्छा है, सही गलब, परकी बनो, खुद गुरू बनो, खुद जानोगे, चीवन असान है, कठिन नहीं है, जो इंसान यह कहता है, जिंदगी स स्ट्रगल से भरी पड़िये, उसकी सिंदगी में स्ट्रगली चलती है, जो कहता है, थंडी हवा का जोका है, उसके थंडी हवा का जोका ही है, आप क्या वेक्यूम क्रिएट कर रहे हो गही आएगा, बस ये बीच का धागा खराब मत करो, सबसे जरूरी ये काम है, ना हम इस कभी तो चित इतना एकागर होता है कि गंटों अपना ध्यान में लग जाता है कि इपकल बिचलित होता है कि इसका संबंध हमारे रात के खाने की डाइट से भी है इसमें दो बाते मैं कहुंगा कि अगर आपका मन ध्यान में जा रहा है और आप मस्त भी है तो आप करोड़ों लोगों से भागेशाली है उनका दिमाग तो सारे दिन ही पागलों की तरह दोड़ता रहता है आपका काफी टाइम शांत हो जाता है तो यह सीडी पर आगे की और बढ़ रहे हैं सीडी पर अटकना नहीं है तो पहले तो यह टेंशन नहीं करनी है यार यह मुन भागता क्यों है सोचना यह है मेरे पास लोग आते कहते हैं जी हम पती पतनी 30 दिन जगणते हैं तो मैं कहते हो 15 दिन तो ठीक है यही चलता लेता है फिर वो कहते न साल में एक बार लड़े अब जब साल में बार लड़ते हों कि प्रेक्टिस नहीं होती लड़ने की तब मेरे पास आए भी नहीं तलाक कर लेते हैं सहं शील्टा खतम हो जाती है थोड़ा थोड़ा दुख अच्छा है प्रेक् बहुत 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 गल पड़ जाए तो मैंने का बीटा पहले तो तुम गलत कर रहे भोग विला से भागने की बात विले तो फिर यह महम आया है आपको पता ही यह आगे कि डाल़ॉग यह तो महम आया इसमें क्या रखा है भलांडिंका अगर तो यह कहता ना बहुत तुझे में ध्यान उर्जा का हिसाब किताब, अपने मन को एकागर करने का हिसाब, और इश्वर के इच्छे कैसे मिलूं ये बताता, लेकिन अभी मैं तुझे यह कोगा पहले भोग, क्योंकि तू उस लायक ही नहीं हुआ, अब तू लायक है नहीं हो, और मैं तुझे बोलू इश्वर तो कॉल लगानों को बैठा है, शरीर को हंगरी ना रहने दे, शरीर के संतुष्टी सबसे प्रमुख काल, कुछ भी करना पड़े, किसी भी चलाकी से, लेकिन खुद को खुश रखता है, आज की लासम पूर करेंगे जी, आपका बहुत समय दिया, आपका बहुत भले, भले, तही भले, तही भले, आपका बढ़े, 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 आपका प्रवी. प्रवी जी, थैंक भी जी, थैंक भी टूटू. प्रवी जी, प्रवी जी जी, बाएभाएगा. यॉॉॉ कर दो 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 कर कर दो कर दो कर दो कर दो कर सकताぁ कर दो कर दो कर दो कर दो